हेलो अस्सलाम टू ऑल क्लास सिक्स ए और बी के बच्चे जो हिंदी पढ़ते हैं uh, ये उन्हीं के लिए है। हम आपको पढ़ा रहे थे कविता दस uh, सूरदास के पद। सूरदास जी ने माता यशोदा द्वारा अपने पुत्र कृष्ण कन्हैया मुरलीधर कहें आप गिरधर कहें कान्हा कहें ठीक है उनके बारे में वर्णन किया था इन दो भाग एक और भाग दो पदों में। तो उसके बाद अब बारी आती है पेज नंबर सेवेंटी एट पर पेज नंबर अठहत्तर पर शब्द अर्थ इन्हें आप कर लेंगे। और कवि सूरदास जी का परिचय यहाँ पर दो तीन पंक्तियों में है, इनको आप अच्छे से पढ़ लेंगे। उसके बाद शब्द अर्थ हम आपको अभी देते हैं, ठीक है, यहाँ पर। और कुछ इस प्रकार से इसमें एक्टिविटी, कुछ क्रियाकलाप है, टिक क्रॉस वगैरह, और इन चीज़ों को भी आप यहाँ पर इस तरह से देख लीजिए, इनको आपने लिखना है और अपनी कॉपी पर अच्छी तरह से इसको प्रॉपर बना लेना है, ठीक है। और यहाँ पर कुछ पर्यायवाची शब्द हैं कुछ इस प्रकार से, तो इनको भी आप लिख लेंगे, ठीक है, कॉपी के ऊपर। चलिए ये हो गया। अब हम आपको इसके प्रश्न उत्तर देते हैं, कुछ इस प्रकार से प्रश्न उत्तर यहाँ पर है। सूरदास के पद है, पेज नंबर 78 पर है, भाग तीन। पहला प्रश्न है, माँ यशोदा किस प्रयत्न में लगी हुई है और उसके लिए वो क्या क्या कर रही है? लेखक कवि कह रहे हैं सूरदास जी कि माता यशोदा जो है वो कृष्ण की माँ, वो किस कोशिश में लगी है और उसके लिए यानी कृष्ण के लिए वो क्या क्या कर रही है। तो इसका उत्तर है, माँ यशोदा श्याम को यानी कृष्ण को अपने पुत्र को पालने में झूले में झूला झूला झुला रही है और साथ साथ उसे प्यार से पुचकाती भी जा रही है। कभी उसके लिए वो कुछ गुनगुनाती है, कुछ गाना भी गाती है। ये तमाम चीज, तमाम कार्य जो है यशोदा माता अपने बेटे के लिए कर रही है ताकि वो आराम से सो जाए। अच्छा, अगला सवाल है, बाल कृष्ण को सोता देख माँ यशोदा क्या करती है? यानी छोटे बच्चे, उस, उनका जो छोटा बेटा है बाल कृष्ण है ना, उसको सोते हुए देखकर माँ यशोदा क्या काम करती है? बाल कृष्ण को सोता हुआ देख माँ यशोदा यानी कृष्ण की माँ गाना गाते गाते चुप हो जाती है। कुछ गुनगुनाते गुनगुनाते वो थोड़ी देर के बाद चुप हो जाती है। उन्हें कहीं ऐसा लग, डर डर लगता है कि कहीं श्याम सुंदर यानी कृष्ण जो है वो कान्हा जो है, है ना, वो अपनी निद्रा से न टूट जाए, यानी नींद से न जाग जाए। अगला सवाल है, यशोदा के वात्सल्य भाव के बारे में लिखिए। कवि कहता है कि यशोदा माँ के वात्सल्य, उनके प्रेम, उनके अपना, उनका अपनापन, ठीक है ना, उनकी इतनी सहानुभूति और अपने बेटे से इतना लगाव, उनके बारे में हमें बताना है।
तो इसका उत्तर है, यशोदा का कृष्ण को पालन पोषण करना, उसको, उसकी परवरिश करना और उसके नटखट रूप को देखना, उसके बाल क्रीड़ाओं को, यानी बचपन में खेल, खेलने वाले उन खेलों के बारे में देखना, साथ ही मधुरता और उसकी निद्रा को ज़ोर ज़ोर से बुलाना कि नींद आ जा, मेरे बेटे को सुला जा, आदि वगैरह, और अपना सर्वस्व अपने पुत्र कान्हा, अपने उस कृष्ण कन्हैया पर अर्पित करना आदि। ठीक है, अब आ जाइए सवाल नंबर चार, यहाँ से देखिए। पहले पद में नंद की पत्नी यशोदा को कौन सा सुख प्राप्त हो रहा है? पहले पद में, ये सबसे पहली पंक्ति है। इसका उत्तर है, वो सुख जो देवी देवताओं, ऋषि मुनियों के लिए भी असंभव है। कवि कहता है कि ऐसी सुख और ऐसी प्रसन्नता, खुशी जो स्वर्ग में रहने वाले देवी देवताओं और ऋषि मुनियों के लिए भी असंभव है, नामुमकिन है और उनके लिए दुर्लभ है, उनके लिए अजीबो गरीब है। श्याम सुंदर को बाल रूप में पाकर यशोदा माता बहुत प्रसन्न है। अगला सवाल है, दूसरे पद में बाल कृष्ण मक्खन ना खाने के क्या क्या तर्क देते हैं कि मैंने माखन नहीं चुराया, मैंने माखन नहीं खाया, उसके क्या क्या कारण बताते हैं, क्या क्या वजह? देखिए आगे। हे माता, मैं तो सुबह सवेरे ही गायों को चराने जंगल में चला जाता हूँ। चारों पहर चौबीस घंटे बांसुरी के साथ वन में इधर उधर घूमता फिरता रहता हूँ। मेरे तो हाथ पैर बहुत छोटे हैं, मैं बहुत छोटा हूँ, तो मैं माखन के बर्तन तक, जहाँ पर मक्खन रखा हुआ है उस बर्तन तक, यानी उस हांडी तक भी नहीं पहुँच सकता, तो मैं माखन कैसे चुरा सकता हूँ? अंतिम सवाल है, बाल कृष्ण यशोदा माँ पर कौन सा दोष लगाते हैं? इसका उत्तर देखिए यहाँ पर। <clears throat> अंतिम सवाल का उत्तर है ये, हे माता, तुम मन की बहुत भोली हो, तुम बहुत ही सीधी सादी हो, तुम्हारे मन में मेरे प्रति शंका पैदा हो गई है, इसीलिए तुम मुझे अपना नहीं पराया समझने लगी हो। हे माता, ये ले अपनी लकुटी कमरिया, इनको ले लो, इन्होंने मुझे बहुत परेशान किया है। तो ये कुछ इस प्रकार के प्रश्न उत्तर थे। इनको आप अपनी कॉपी पर, इन्हें अपने नोटबुक पर आपने अच्छी तरह से डेट, उन कविताओं के नाम, ठीक है ना, उनको अच्छी तरह से आप लिख लेंगे और साफ सफाई का ध्यान रखेंगे और अपने घर पर ही रहकर, सुरक्षित रहकर अपने सारे काम करते रहेंगे। धन्यवाद।